Exercise 1F question number 1, find a rational number between 1/4 and 1/3। तो 1/4 और 1/3 के बीच का Rational Number फाइंड करना है आपको। तो जब Rational Number फाइंड करना तो Rational Number कैसे फाइंड करते हैं, तो वन Rational Number निकालना है, find a rational number, one rational number निकालना है इनके दोनों के बीच का। तो बीच का Rational Number देखो निकालने के लिए जो सामान्य आप यूज करते हैं तो a rational number between 1/4 and 1/3 या एक्स एंड वाई, तो अगर टू रेशनल नंबर्स गिवन है उनके बीच का Rational Number निकालना है तो हम क्या करते हैं उसका हाफ कर देते हैं, उन दोनों को ऐड करके माने x plus y into half, half कर देते हैं, इन दोनों को प्लस करके हाफ कर देते हैं। तो सीधे इसमें जो सोल्यूशन में होगा तो वन Rational Number निकालना है इन दोनों के बीच का, तो क्या लिखेंगे, a rational number between 1/4 and 1/3। तो ये टू रेशनल नंबर्स गिवन है, तो इनके बीच का Rational Number क्या होगा, तो हाफ इंटू, हाफ का इंटू करेंगे किसमें, इन दोनों को प्लस करके, तो 1/4 प्लस 1/3 इसको ऐड करेंगे, ऐड करने के बाद में उसका 1/2 कर देंगे। तो देखिए वो इक्वल टू 1/2 इंटू इसको प्लस करना है तो 4 और 3 का एलसीएम ले लिया गया, तो 4 और 3 का एलसीएम क्या हो जाएगा, दोनों को प्राइम नंबर्स हैं तो को प्राइम नंबर्स हैं तो इनका मल्टीप्लाई एलसीएम हो जाएगा, तो 4 और 3 का मल्टीप्लाई किया तो 4 3 जा 12। अब देखिए 4 से 12 को डिवाइड करेंगे तो 4 3 जा 12, 3 बार 3 टाइम्स गया, 3 का 1 में मल्टीप्लाई किया तो 3 1 जा 3 प्लस 3 से 12 को डिवाइड किया तो 3 4 जा 12, 4 टाइम्स 4 1 जा 4 इक्वल 1/2 इंटू इसको इंटू कर लें तो क्या हो जाएगा, 3 और 4 7, ये प्लस कर लिया अपान 12। अब मल्टीप्लाई करेंगे तो न्यूमरेटर से न्यूमरेटर को मल्टीप्लाई कर देंगे, डिनोमिनेटर से डिनोमिनेटर को मल्टीप्लाई कर लेंगे, तो 7 1 जा 7 अपान 2 और 12 का इंटू करेंगे तो 12 2 जा 24, तो 7 अपान 24। वन Rational Number निकालना था किसके किसके बीच, 1/4 एंड 1/3। तो किन्हीं भी टू रेशनल नंबर्स के बीच का जब वन Rational Number निकालना होता है, बीच का नंबर निकालना होता है, तो हम क्या करते हैं, हाफ कर देते हैं, उन दोनों को ऐड करके हाफ करते हैं तो बिटवीन Rational Number निकल आता है। तो इट इज द आंसर।